विल्कम स्टूडेंट क्लास सेकेंड बच्चो आप लोगोंने चैप्टर नाइन में पढ़ा सोनुने पकड़ी तितली तो आप लोगोंने पढ़ा कि सोनु एक बच्चा था और उसने एक तितली को जो बगीचे में फूलों के उपर उड़ रही थी उसको पकड़ लिया था पकड़ने के बाद वो दूसरों को समझाने पर भी उसको नहीं छोड़ता है और वो अपने घर ले आता है फिर जब उसके पापा उसको समझाते हैं कि हमें जीगों पर दया करनी चाहिए और हमें उन्हें सताना नहीं चाहिए तो वो फिर उसको छोड़ देता है ठीक है? यह questions हम इसका करा रहे हैं अब question answer ठीक है? तो वो बच्चा सोरू क्या करता है? तित्ली को फिर छोड़ देता है इसके आपके word meaning भी मैंने आपको बताई थी कि आपको करना है बिटा इसके बाद में oral question देखिए तित्ली फूलों पर बैठ कर क्या करती थी? तित्ली फूलों पर बैठ कर उसका रस जो है वो चूसती थी ठीक है? बच्चे बगीचे में क्या कर रहे थे? सब बच्चे बगीचे में खेलने गए थे सोनू के पिता जी ने उसे क्या समझाया? सोनू के पिता जी ने उसे समझाया कि हमें जीवों पर दया करनी चाहिए उन्हें सताना नहीं चाहिए सेकेंड एक्सरसाइज हम लेते हैं उचित विकल्प चुनिये तितली के पंख कैसे थे? कोमल वा सुन्दर, चमकीले और बड़े और भारी तो तितली के पंख कैसे थे? चमकीले थे? बिल्कुल सही है बड़े और भारी थे? नहीं कैसे थे? कोमल वा सुन्दर थे ओके? खा नंबर तितली रोज कहां जाती थी? तितली रोज? खेत में, बगीचे में, घर में कहां जाती है तितली? बगीचे में जाती थी सोनू कैसा था? समझदार, लालची, सरारती तो सोनू कैसा था? समझदार बिल्कुल नहीं था लालची भी नहीं था कैसा था? सरारती था बस वो सरारत ज़्यादा करता था ठीक है? तो बच्चों आप लोग ये एंसी क्यू फिल करेंगे और वीडियो हमको सेंड करेंगे और बच्चों आप लोगों के कोश्चन अंसर जो अभी आपने लास्ट चाप्टर के किया है वो भी हमें एक बार सेंड करेंगे तो मुझे पता चल जाएगा कि आप लोगों का कम्प्रेट हो गया है वर्ट ठीक है बच्चों? तो आप लोग क्या करेंगे? ये ओरल कोश्चन है इनको आप देखेंगे और जो सेकेंड एक्सरसाइज है जो कोश्चन आंसर है इसमें आपको कुछ नहीं करना है बता आप इनको ओरल कोश्चन को आप समझेंगे इसके बार में जो सेकेंड एक्सरसाइज है MCQ उसको आप लोग करिफ्ट करके हमें सेंड करेंगे ओके बच्चों और नेक्स जो एक्सरसाइज आएगी कोश्चन आंसर आपको नेक्स वीडियो में हम सेंड करेंगे ओके बच्चों ओके बाइबाइबाइबाइबाइब टेक केर